नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CRIC Informer में। तो प्लेइंग 11 के इस कंपैरिजन वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Royal Challengers Bangalore versus Mumbai Indians के बीच खेला जाएगा और यहां पे अपने इस वीडियो पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं दोनों टीमों के प्लेइंग 11 के बारे में, उनका वन टू वन कंपैरिजन करेंगे, देखेंगे कि ऑन द पेपर कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम कमजोर है और फिर अपना Prediction भी दिया जाएगा कि कल का मुकाबला कौन सी टीम जीतने वाली है। ये सभी एनालिसिस किसके आधार पे होगा, Pitch Report के आधार पे होगा। तो जो सबसे पहला काम हमारा रहेगा कि इस वीडियो में जान ले कि कहां मुकाबला खेला जाएगा और वहां की Pitch Report क्या कहती है, ये भी हम लोग देखा जाएगा। तो सबसे पहला पार्ट Pitch Report की बात कर लेते हैं। तो ये मुकाबला खेला जाएगा वानखेड़े स्टेडियम में और वानखेड़े स्टेडियम कैसा खेलता है ये भी आपको पता है। यहां पे बल्लेबाजों का बोलबाला होने वाला है और बल्लेबाज यहां पे जमकर रन बरसाने वाले हैं। 200 के ऊपर आप टारगेट यहां पे देख सकते हो। तो ज्यादा कुछ चर्चा Pitch Report के बारे में नहीं करते हैं क्योंकि वानखेड़े स्टेडियम में आप पिछले तीन मैचों का स्कोर कार्ड भी देख सकते हो। 212 रन राजस्थान रॉयल्स ने बनाया और मुंबई ने 214 बनाकर चेज भी किया। पंजाब किंग्स ने 214 बनाया, हालांकि Mumbai Indians चेज नहीं कर पाया इन मुकाबला, लेकिन 201 बना दिए थे चेज के जवाब में। वहीं केकेआर ने 185 बनाया तो मुंबई ने 186 बनाकर उस मुकाबले को चेज भी कर लिया था। तो यहां का दास्तां यही बताता है कि यहां पे बल्लेबाजी करना आसान रहेगी और बल्लेबाजों का बोलबाला होने वाला है। तो आइए अपने वीडियो के मेन पार्ट पे आ जाते हैं, वो है दोनों टीमों का प्लेइंग 11 का कंपैरिजन। तो पहले देख लेते हैं क्या रहेगा दोनों टीमों का प्लेइंग 11। यहां पे अगर हम बात करें तो पिछले मैच में करण शर्मा खेले थे RCB की तरफ से, तो यहां पे एक स्पिनर कम हो सकते हैं क्योंकि डायमेंशन कम रहते हैं, जिसके कारण करण शर्मा का बाहर बैठना लगभग तय है। इनके जगह विजय कुमार वैस्क खेल सकते हैं। और अगर हम बात करें तो Impact Player के रूप में केदार जाधव इस टीम से जुड़ते हुए आपको दिखेंगे किसी भी एक बॉलर के रूप में, किसी भी एक भी बॉलर के जगह, वो भी जब RCB बैटिंग करती हुई दिखेगी। तो अगर हम बात करें Mumbai Indians की तो यहां पे कोई भी चेंज नहीं होगा। Impact Player की बात करें तो यहां पे नेहाल वधेरा खेलते हुए दिखेंगे as an impact player substitute किसी भी एक बॉलर को हटाकर। तो ये चीजें रहेंगी। एमआई का प्लेइंग 11 आपके स्क्रीन पे है, ये आप देख सकते हो। यहां पे बारहवें प्लेयर के रूप में एन वधेरा को आप जोड़ लीजिएगा और यहां पे बारहवें प्लेयर के रूप में केदार जाधव को जोड़ लीजिएगा। एक स्पिनर कम कर सकते हैं, करण शर्मा की जगह विजय कुमार वैस्क इस टीम में शामिल हो सकते हैं। तो ये दोनों टीमों का प्लेइंग 11 था। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के प्लेइंग 11 के कंपैरिजन का, क्या मामला क्या कहता है, ऑन द पेपर कौन सी टीम मजबूत है और कल कि, किसके जीतने के चांसेज हैं वो भी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले ओपनिंग डिपार्टमेंट को कंपैरिजन किया जाएगा हम लोग। यहां पे अगर हम बात करें faf du plessis, virat kohli open करते हुए दिखेंगे तो rohit sharma, ईशान किशन एमआई की तरफ से ओपन करते हुए दिखेंगे। Form wise, temperament wise, class wise यहां पे 20 में 20 पॉइंट दे देना, मतलब बिना किसी डिस्कशन के ही वाजिब रहेगा, क्योंकि जिस फॉर्म में है डुप्लेसिस या जिस फॉर्म में virat kohli, दोनों एक दूसरे को कोऑपरेट करते हुए दिख रहे हैं। जब कोहली रन नहीं बना पा रहे हैं, स्ट्रगल करते हुए दिख रहे हैं, तो डुप्लेसिस एक तरफ से स्ट्राइक रेट को बढ़ाकर चल रहे हैं। जब डुप्लेसिस शुरुआती गेंदों पे स्ट्रगल करते हुए दिख रहे हैं तो कोहली वहां पे स्ट्राइक रेट को बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। तो दोनों एक दूसरे को काफी मदद कर रहे हैं और दोनों लंबी लंबी पार्टनरशिप भी करते हुए इस सीजन में दिख रहे हैं। तो 20 में 20 पॉइंट मिलते हैं। यहां पे जरूर थोड़ा सा डाउट है rohit sharma का फॉर्म कॉज ऑफ कंसर्न, इनका एवरेज इस साल मात्र 18 का है, जो कि एक बहुत ही वरिंग फैक्टर है Mumbai Indians के लिए। हालांकि कैपेबिलिटी वाइज ये दोनों भी ओपनिंग डिपार्टमेंट उनसे कम नहीं है, लेकिन रिसेंट फॉर्म वाइज ये कहीं पीछे दिख रहे हैं rohit sharma और विराट अरे faf du plessis और virat kohli की जोड़ी से। rohit sharma के फॉर्म के कारण इनको मात्र 15 पॉइंट मिलते हैं। यहाँ पे डिपेंडेंसी ईशान किशन के ऊपर आ जाती है, हालांकि कंसिस्टेंसी हालांकि कंसिस्टेंसी ईशान किशन की भी मिसिंग रहती है, हर मैच में अपना वो प्रदर्शन छाप नहीं दे पाते हैं जो पिछले मैच में दिए होते हैं। तो ये जरूर कॉज ऑफ कंसर्न रहेगा, जिस कारण एमआई की ओपनिंग जोड़ी पीछे होती हुई दिख रही है किसके मुकाबले, RCB की ओपनिंग जोड़ी के मुकाबले। अब बात कर लेते हैं मिडिल ऑर्डर की। यहां पे अनुज रावत, ग्लेन मैक्सवेल, महिपाल लोमरोर तीन मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाज बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे RCB की तरफ से। अगर Mumbai Indians की हम बात करें, यहां पे मिडिल ऑर्डर की बात करें तो यहां पे कैमरून ग्रीन, सूर्य कुमार यादव और तिलक वर्मा का अगर रिक्वायरमेंट आया मिडिल ओवर में तो तिलक वर्मा मिडिल ओवर में बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो कैमरून ग्रीन, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, ये जो तीनों जोड़ी है वो काफी थ्रेटनिंग जोड़ी है, फॉर्म में भी है, टेम्परामेंट वाइज भी ये इस साल का गुजरात टाइटंस के बाद दूसरे नंबर का सबसे खतरनाक मिडिल ऑर्डर है और काफी बेहतरीन मिडिल ऑर्डर है। यहां पे भी बिना डिस्कशन के आप 20 पॉइंट दे दीजिए, क्योंकि ये काफी लीदल होने वाले हैं और एमआई के लिए इन्होंने कई मैचेज इस वानखेड़े पिच पे जिताए हुआ है। तो ये पिच इन तीनों के बल्लेबाजी के लिए भी मुफीद है, सटीक है और ये यहां पे अपना बखूबी काम अंजाम करते हुए भी दिख रहे हैं इस संस्करण में। अगर हम बात करें अनुज रावत का उतना फॉर्म में नहीं है, महिपाल लोमरोड जरूर पिछले मैच में स्कोर किया था, लेकिन ये हर मैच में कंसिस्टेंटली स्कोर करें इसका कोई मतलब फिक्स नहीं है। वहीं मैक्सवेल के ऊपर डिपेंडेंसी रहेगी। हालांकि मैक्सवेल लगातार पिछले कुछ मैचों से स्ट्रगल करते हुए दिख रहे हैं जब से ये मुकाबला एम चिन्नास्वामी स्टेडियम से शिफ्ट हुआ है, लेकिन वानखेड़े पिच इनके मुफीद हो सकती है, जो इनका बैटिंग स्टाइल है उसके मुफीद हो सकती है पिच, यहां पे ये अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। तो इनका जो मिडिल ऑर्डर है वो डिपेंडेंट मैक्सवेल के ऊपर रहने वाला है, जिस कारण मात्र 15 पॉइंट इनके मिडिल ऑर्डर बल्लेबाजी को मिलती है। यानी कि दोनों टीमों का कंपैरिजन कर लिया जाए मिडिल ऑर्डर, तो Mumbai Indians की मिडिल ऑर्डर कहीं ज्यादा आगे निकलती हुई दिख रही है RCB की मिडिल ऑर्डर से। यहां पे मैक्सवेल के ऊपर डिपेंडेंसी है, तो यहां पे सारे के सारे तीनों बॉलर बैट्समैन कैपेबल बैट्समैन है, अपने दम पे मैच का रुख बदलने के लिए ये तीनों जाने जाते हैं और तीनों ने यह कारनामा इस ipl में कई बार करके दिखाया हुआ है। यहां पे मैक्सवेल के ऊपर डिपेंडेंसी रहेगी, वो भी मैक्सवेल के ऊपर हाई रिस्क हाई रिवार्ड वाली डिपेंडेंसी है, मतलब चले तो ठीक, नहीं चले तो फिर बेड़ा गर्क होने वाला है इनके मिडिल ऑर्डर बल्लेबाजी का, जिस कारण इनको मात्र 15 पॉइंट मिलते हैं। तो वहीं इनके मिडिल ऑर्डर में कोई कमियां नहीं है, कोई खामियां नहीं है और ये 20 पॉइंट के साथ लीड करते हुए दिख रहे हैं। मिडिल ऑर्डर ही ये मैच डिफाइन करेगा कि किस तरफ मैच जाने वाला है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के फिनिशिंग डिपार्टमेंट का। यहां पे भी आप देखोगे तो यहां पे दिनेश कार्तिक आपको दिखेंगे, वानिडू हसरंगा दिखेंगे। न दिनेश कार्तिक में उतना दम है, न हसरंगा में दम है। यहां पे भी ज्यादा डिस्कशन कर, नहीं करते हैं और 10 पॉइंट RCB को दे देते हैं। वहीं अगर हम बात करें rohit sharma के फिनिशिंग डिपार्टमेंट की तो यहां टिम डेविड दिखेंगे और तिलक वर्मा भी जरूरत पड़ने पर फिनिशिंग डिपार्टमेंट दे सकते हैं टच। तो यहां पे अच्छा खासा स्ट्रेंथ है इनके पास। टिम डेविड फॉर्म में भी है, अच्छा खासा टच देते हुए दिख रहे हैं। जरूरत पड़ने पे टीम तिलक वर्मा भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन फिनिशिंग डिपार्टमेंट में भी देते हुए दिख रहे हैं। तो यहां पे भी अच्छा खासा पॉइंट इनको फिनिशिंग डिपार्टमेंट में भी मिल रहा है। यहां पे भी Mumbai Indians सुदृढ़ है, मजबूत है, जिस कारण इनको 18 पॉइंट मिलते हैं और मात्र फिनिशिंग डिपार्टमेंट में RCB के लिए 10 पॉइंट आते हैं। तो जो RCB का प्लस पॉइंट है वो है उनका ओपनिंग डिपार्टमेंट। ये चला, लंबा खेला, तब जाकर इनका कल्याण होने वाला है। अदरवाइज यहां पे ये एमआई के मुकाबले बैटिंग डिपार्टमेंट में काफी पीछे होते हुए दिख रहे हैं। अब बात कर लेते हैं स्पिनर्स की, तो यहां पे वानिडू हसरंगा इस पिच पर अकेले लीड करेंगे, इनका साथ मैक्सवेल दे सकते हैं। हालांकि पिछले मैच में करण शर्मा ने जरूर खेला हुआ था, लेकिन इस पिच पर बाउंड्री डायमेंशन छोटे हैं, जिस कारण इनको बैठाया जा सकता है। पेसर के ऊपर डिपेंडेंसी दिखा सकते हैं, मतलब भरोसा दिखा सकते हैं। तो वानिडू हसरंगा एकमात्र स्पिनर होंगे, मेन स्पिनर होंगे RCB की तरफ से। तो वहीं एमआई की तरफ से बात करें तो यहां पे पीयूष चावला होंगे और उसके बाद इनका साथ यहां पे राघव गोयल पिछले मैच में दिया हुआ था। इस मैच में किसी एक स्पिनर, अन्य अनुभवी स्पिनर को ला सकते हैं, ऋतिक शौकीन को खिला सकते हैं, कुमार कार्तिकेय को खिला सकते हैं, ये दोनों स्पिनर आ सकते हैं, लेकिन राघव गोयल को भी ये ट्राई कर सकते हैं इस मैच में भी। तो यहां पे अगर हम बात करें स्पिन डिपार्टमेंट की तो यहां पे पीयूष चावला ही अकेले इनके स्पिनर वानिडू हसरंगा के ऊपर भारी पड़ते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि चावला काफी बेहतरीन टच में है, मिडिल ओवर्स में विकेट लेते हुए दिख रहे हैं और इनका जो फॉर्म है वो इनके साइड है। वहीं वानिडू हसरंगा की बात करें तो इनके ऊपर कप्तान उतनी डिपेंडेंसी नहीं दिखा पा रहा है, इनका फॉर्म थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है और इस पिच पर यह महंगे भी साबित हो सकते हैं। तो यहां पे वानिडू हसरंगा थोड़ा सा कैपेबल प्लेयर है, उनकी कैपेबिलिटी की वजह से 15 पॉइंट मिलते हैं, लेकिन फॉर्म की वजह से यहां पे इनके पॉइंट्स कटते हुए दिख रहे हैं। तो वहीं पीयूष चावला काफी फॉर्म में है, काफी जबरदस्त टच में है और ये अकेले गेंदबाज हैं जो एमआई की तरफ से छाप छोड़ते हुए दिख रहे हैं, जिस कारण इनको स्पिन डिपार्टमेंट में 18 पॉइंट मिलता है। तो वानिडू हसरंगा और पीयूष चावला का वन टू वन कंपैरिजन करें तो पीयूष चावला इस ipl में कहीं आगे निकलते हुए दिख रहे हैं वानिडू हसरंगा के मुकाबले। चाहे हम विकेट टेकिंग स्किल की बात करें या कंसिस्टेंसी की बात करें या इकोनॉमी रेट की बात करें, हर एक डिपार्टमेंट में पीयूष चावला का पलड़ा वानिडू हसरंगा के ऊपर भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब बात कर लेते हैं पेस डिपार्टमेंट की। यहीं पे थोड़ा सा मैच चेंज होगा, जो अभी तक आपको पूरा का पूरा मोमेंटम किसकी तरफ दिख रहा है, आपका मोमेंटम दिख रहा है माई के तरफ की हर एक डिपार्टमेंट उनका मजबूत है, लेकिन ये जो पेस डिपार्टमेंट है यहां पे RCB थोड़ा सा जंप करेगी और अच्छा खासा जंप लगाएगी। यहां पे आपको मोहम्मद सिराज दिखेंगे, विजय कुमार वैस्क दिखेंगे, जॉस हेजलवुड दिखेंगे, हर्षल पटेल दिखेंगे, सारे स्किलफुल बॉलर और सारों में कैपेबिलिटी है कि सब कुछ अच्छा, मतलब अपने दिन अच्छा खासा प्रदर्शन दे सकते हैं, मैच जिता सकते हैं। अगर ये एवरेज सा भी स्कोर अगर स्कोर बोर्ड पे बनाते हैं तो उसको भी डिफेंड करने का मादा रखते हैं और इस ipl में कई बार इस बॉलिंग अटैक ने इनको मैच जिताया हुआ है। ऐसे मैचेस जिताए हुए हैं जहां पे एक डिसेंट सा टोटल स्कोर बोर्ड पर रहा है, उन मैचों को जिताया हुआ है। तो यही वानखेड़े पिच पर भी आशा करेगी RCB टीम की उनके जो गेंदबाज हैं जॉस हेजलवुड, हर्षल पटेल, मोहम्मद सिराज और विजय कुमार मस वैस्क ऐसा कुछ प्रदर्शन करके दे कि अगर इनके बल्लेबाज फ्लॉप भी हुए तो ये लो स्कोरिंग टोटल भी डिफेंड कर सकें। वहीं अगर हम बात करें इनकी तेज गेंदबाजी की तो यहां पे कोई भी दम नहीं है। आकाश माधवाल दिखेंगे आपको, अरशद खान, आर मेरेडिथ खेले तो आर मेरेडिथ, जोफ्रा आर्चर भी काफी कॉस्टली होते हुए दिखाई दे रहे हैं, जोफ्रा आर्चर भी काफी कॉस्टली होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो मतलब पेस डिपार्टमेंट में कोई भी दम नहीं है और कोई भी लीड करता हुआ नहीं दिख रहा है। बहुत आशाएं थी जोफ्रा आर्चर से, लेकिन वो उस टच में, उस फॉर्म में नहीं दिख रहे हैं, जिस कारण इनका पेस डिपार्टमेंट काफी कमजोर है। उसका फायदा जरूर RCB के तीन बल्लेबाज faf du plessis, virat kohli और मैक्सवेल उठाना चाहेंगे। ये तीन बल्लेबाज, मतलब RCB की क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है कि इन तीन बल्लेबाजों में से एक बल्लेबाज पूरा 20 ओवर खेले और इन जो पेस डिपार्टमेंट का इनका ओवर आने वाला है, बारह ओवरों का स्पेल जो आने वाला है, उसका बखूबी फायदा उठाए, डेथ ओवर्स में अच्छे खासे रन बनाए, जो एमआई की कमजोरी हुई है इस बार। और अगर इन तीनों में से कोई टिक गया तो फिर यहां पे इनके वारे न्यारे हो सकते हैं RCB टीम के। तो इनका पेस डिपार्टमेंट काफी कमजोर है, 10 पॉइंट मिलते हैं। वहीं अगर हम बात करें RCB टीम के पेस डिपार्टमेंट को तो यहां पे उनको 20 पॉइंट मिलते हैं। काफी चुस्त, काफी तंदुरुस्त और काफी सॉलिड पेस डिपार्टमेंट है। और ये अगर 180 से 190 का भी टोटल RCB बनाने में सफल होती है तो इस पेस डिपार्टमेंट में दम है कि डिफेंड करने का मादा रखते हैं। तो ये तो पेस डिपार्टमेंट था। यहां पे एमआई टीम काफी पीछे होती हुई दिख रही है, लेकिन अगर हम ओवरऑल बात करें तो ये जो पेस डिपार्टमेंट है ये इनकी कमजोरी जरूर है, लेकिन जो ये बैटिंग डिपार्टमेंट है ये काफी लीदल है। इसने वानखेड़े स्टेडियम में महारत हासिल कर रखी है और यहां पे Surya Kumar Yadav, Tilak Varma, Cameron Green, Ishan Kishan, Tim David सभी ने छाप छोड़ा हुआ है और ये मादा रखते हैं कि 20 से 25 रन अगर इनका पेस डिपार्टमेंट एक्स्ट्रा देता है तो उसको भी चेज करने का, अभी 214 रन चेज करके इन्होंने दिखाया था। तो ये जो एमआई की टीम है बैटिंग हैवी टीम है, डिपेंडेंसी काफी है बैटिंग डिपार्टमेंट में, जिस कारण जो वानखेड़े स्टेडियम है ये इनको ज्यादा सूट करता है इन रिस्पेक्टिव ऑफ किसके, RCB टीम के, क्योंकि ये किसी भी पेसर को अपने दिन बिगाड़ सकते हैं, चाहे वो जॉस हेजलवुड क्यों ना हो, चाहे चाहे मोहम्मद सिराज क्यों ना हो, क्यों हर्षल पटेल ही क्यों ना हो, क्योंकि हमने दिल्ली के मैच में देखा था कि ये सभी बॉलर्स कॉस्टली होते हुए दिखाई दिए। तो वानखेड़े पिच पर भी ये जो बैटिंग अटैक है Mumbai Indians का, ये किसी भी गेंदबाजी यूनिट का धज्जियां उखाड़ सकता है, क्योंकि यहां पे पिच से कोई भी मदद पेस डिपार्टमेंट को नहीं मिलने वाली है। तो ये उनकी कमजोरी उतना नहीं घातक साबित होगी जो घातक साबित हो सकती है RCB टीम की बैटिंग यहां पे। तो यहां पे जीत की चांसेस की बात करें, विनिंग Prediction की बात करें तो Mumbai Indians के 70 परसेंट जीत के चांसेस हैं, इनका पलड़ा भारी पड़ेगा। किसके मुकाबले? RCB टीम के मुकाबले, जिनके जीत के चांसेस 30 परसेंट है, वो भी 30 परसेंट सिर्फ और सिर्फ virat kohli, du plessis, मैक्सवेल। अगर ये तीनों लंबी पारी खेले और 20 ओवर तक कोई भी एक बल्लेबाज टिका रहा तभी जाकर इनका कल्याण होने वाला है। अदरवाइज ये एमआई टीम काफी ज्यादा ही विध्वंसक है, काफी ज्यादा घातक है। इनकी बॉलिंग, पेस बॉलिंग जरूर कमजोर है, लेकिन इनके पास एक ऐसा बैटिंग यूनिट है जो 20 से 25 रन एक्स्ट्रा चेज करने का मादा रखता है और इस ipl में कई मुकाबले उन्होंने चेज करके भी दिखाए हैं। तो आज के अपनी इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।